अस्सलाम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ बेटा जी आप लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स आज हम एक्सरसाइज 5.2 स्टार्ट करने जा रहे हैं और 5.2 का क्वेश्चन नंबर वन है स्टूडेंट्स, that is factorise. तो बेटा जी अभी तक हम प्रीवियस कॉन्सेप्ट को ही थोड़ा सा यूज़ करेंगे और फिर हम मूव ऑन करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो देखें स्टूडेंट्स पार्ट वन हमें गिवन है x is to power four plus one over x is to power four minus three. तो students x is to power four को आप क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। तो बेटा जी इसे आप क्या लिखेंगे, इसे आप लिख लेंगे एक्स स्क्वायर का square plus students one over x is to power four को आप क्या लिख सकते हैं, वन ओवर एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। तो देखें बेटा जी a square plus b square. अब सर फार्मूला कंप्लीट करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें माइनस टू इंटू ए चाहिए और बी चाहिए। अब सर ये अगर आप एग्जैक्ट टर्म देखें तो ये एक्स स्क्वायर इस एक्स स्क्वायर से क्या हो रहा है सर, ये तो कैंसिल हो रहा है। तो बेसिकली माइनस टू हम खुद से लेकर आए हैं। तो बेटे जी अगर माइनस टू आपने किया है तो आप क्या करेंगे, आप टू प्लस बी करेंगे सो that इसका नेट इफेक्ट क्या हो, सेम रहे। और माइनस थ्री स्टूडेंट जो हमें गिवन था वो ऑलरेडी वो सेम एज it is आ जाएगा। देखिए बेटा जी एक दफ़ा दोबारा रिवाइज करते हैं। हमने इस टर्म को लिखा एक्स स्क्वायर का square plus one over x square का स्क्वायर, तो students a square plus b square minus two a into b. अब देखें बेटा जी ये एक्स स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर तो वैसे ही कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास जो एग्जैक्ट टर्म है that is minus two, तो माइनस टू हम खुद से लिख रहे हैं। तो बेटा जी मैथमेटिक्स का रूल है, अगर आप कोई टर्म माइनस करते हैं तो सेम वैल्यू के साथ आपको टर्म ऐड भी करनी पड़ती है सो that net effect उसका क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो अभी ये प्लस टू ये माइनस टू कैंसिल होकर अगेन क्या बन जाएगा हमारे पास जो गिवन टर्म है, और minus three as it is क्योंकि हमें गिवन था। अब अगर आप इन टर्म्स को देखें बेटा जी तो ये तो आपका एक फॉर्मूला बन रहा है। Answer that formula is a square plus b square minus two a b that is equals to a minus b whole square और sir plus two minus three, तो बेटा जी आंसर क्या आएगा sir, answer will be minus one. So students इस माइनस वन को आप लिख सकते हैं वन का स्क्वायर, यस सर बिल्कुल हम लिख सकते हैं। तो बेटा जी ये क्या आ जाएगा माइनस वन स्क्वायर। अब देखें a square minus b square, तो students a square minus b square that is equals to a plus b. तो स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा x square minus one over x square plus one into x square minus one over x square minus one. Students a plus b into a minus b, that's it. ये आपके क्या बन गए स्टूडेंट्स, ये आपके फैक्टर्स आ गए। अब हम मूव करते हैं इसके पार्ट नंबर थ्री की तरफ। तो स्टूडेंट्स पार्ट नंबर थ्री में भी आपने आइडेंटिफाई करना है कि आपके पास ए स्क्वायर और बी स्क्वायर की टर्म कौन कौन सी आ रही है। देखें बेटा जी ए रेस्ट पावर फोर, तो इसे हम क्या लिखेंगे सर, इसे हम लिखेंगे ए स्क्वायर का स्क्वायर। उसके बाद स्टूडेंट्स फोर बी स्क्वायर, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं टू बी होल स्क्वायर।
टू बी स्क्वायर का स्क्वायर आ जाएगा स्टूडेंट्स ये भी, बिकॉज हमें जो वैल्यू गिवन है यहाँ पे वो फोर बी फोर गिवन है। तो देखिए बेटा जी a square plus b square, तो सर फार्मूला क्या होगा? फार्मूला होगा students plus two a into b. अब देखिए बेटा जी टू टू ज़ा फोर, फोर ए स्क्वायर बी स्क्वायर आपने खुद से ऐड किया है, तो स्टूडेंट्स एग्जैक्टली यही टर्म आप क्या करेंगे, आप माइनस कर देंगे। तो four a square b square आप क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, और plus three a square b square जो हमें गिवन थी स्टूडेंट्स वो एज इट इज लिखी जाएगी। अब देखिए बेटा जी ये जो टर्म्स हैं आपकी ये एक फॉर्मूले में इंक्लोज हो जाएंगी, and students that formula is a plus b whole square. Now students minus four a square b square plus three a square b square, so can we write minus a square b square? Yes sir, we can write this. अब बेटा जी ए स्क्वायर बी स्क्वायर को आप लिख सकते हैं ए बी होल स्क्वायर, सब बिल्कुल लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये क्या आ जाएगा, a square plus two b square का square minus a b whole square. Now बेटा जी formula that is a plus b into a minus b. Sir ये क्या फॉर्म आ जाएगी, a square plus two b square plus a b into a square plus two b square minus a b. तो स्टूडेंट्स ये सॉल्व हो गया। नाउ उसी तरह से स्टूडेंट्स इसका पार्ट नंबर फोर है। अब पार्ट नंबर फोर में हमें सिर्फ दो टर्म्स गिवन है, लेकिन सर दोनों टर्म्स के साथ जो साइन यूज किया जा रहा है that is positive students, negative नहीं है। नेगेटिव होता तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर बनता, पॉजिटिव है तो a plus b whole square की फॉर्म आप बनाएंगे। कैसे बनाएंगे sir? Four x raise power four, but इसे क्या लिखेंगे इसे आप, टू एक्स स्क्वायर का स्क्वायर एटी वन, सर क्या लिखा जा सकता है, स्क्वायर ऑफ नाइन। तो देखिए students a square plus b square, so students formula is plus two a into b. Sir ये टर्म तो हमारे पास नहीं थी, हमें तो कहीं पे भी ये क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो स्टूडेंट्स ये हम खुद से ऐड कर रहे हैं। तो बेटा ऑब्वियसली यही टर्म आप क्या करेंगे, आप माइनस बी करेंगे। तो students two into two x square into nine आपने माइनस बी कर दिया। अब बेटा जी ये जो टर्म है आपके पास, ये जो इंडिकेटेड टर्म है, ये क्या बन गया स्टूडेंट्स, ये तो आपका फॉर्मूला बन गया, and that formula is of a plus b whole square minus, देखिए स्टूडेंट्स नाइन टू ज़ा एटीन एंड एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, तो स्टूडेंट्स ये क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब बेटा जी थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर को आप लिख सकते हैं सिक्स एक्स होल स्क्वायर, सब बिल्कुल लिखा जा सकता है, तो इसे लिख लें बेटा जी। Now sir a square minus b square, तो sir a square minus b square, sir answer क्या होगा, आंसर होगा ए plus b into a minus b. So that's it बेटा जी, दिस इज योर आंसर। अब हम मूव करते हैं स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर टू में है फैक्टराइज। अब सर यहाँ पे जो फैक्टराइजेशन है ये मिड टर्म ब्रेकिंग से है। सर हमें कैसे पता चलेगा ये मिड टर्म ब्रेक होगा? अब देखें बेटा जी, नंबर ऑफ टर्म्स तो तीन आ रही हैं, सर कुछ कॉमन आ रहा है, सर कुछ कॉमन नहीं आ रहा। बेटा जी कोई फार्मूला बन रहा है, सर कोई फार्मूला भी नहीं बन रहा ना, कोई ये ए स्क्वायर तो चले हैं, बी स्क्वायर को आप क्या लिखेंगे, सर कहीं पे भी ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आ रही। तो स्टूडेंट्स ऐसे केसेस में हमेशा फिर हम क्या करेंगे, फिर हम मिड टर्म ब्रेक करेंगे। अब सर मिड टर्म ब्रेकिंग कैसे होती है बेटा जी, मेथड समझ लीजिएगा। एक दफ़ा अगर मेथड समझ आ जाए तो हर चीज़ ईजिली समझ आ जाएगी। स्टूडेंट सबसे पहले आपने अपने टर्म को अरेंज करके लिखना है। एक्स स्क्वायर की टर्म पहले होनी चाहिए, फिर एक्स होना चाहिए, फिर कांस्टेंट होना चाहिए। स्टूडेंट स्टेप वन अरेंज करने के बाद ये है कि जो कांस्टेंट टर्म है स्टूडेंट्स आपने उसको मल्टीप्लाई करना है with the coefficient of x square. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे कांस्टेंट 48 है, एक्स का कोफिशिएंट वन आ रहा है, तो अब मल्टीप्लाई करते हैं स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा, 48 आ जाएगा। अब उसके बाद आपने 48 के प्राइम फैक्टर्स बनाने हैं स्टूडेंट्स। आपने क्या करना है, आपने उस 48 के प्राइम फैक्टर्स बनाने हैं। तो स्टूडेंट्स टू पे डिवाइड होगा, ऑब्वियसली 24 आ गया, टू पे डिवाइड हुआ 12 आ गया, टू पे डिवाइड हुआ सिक्स आ गया, टू पे डिवाइड हुआ थ्री आ गया, स्टूडेंट्स थ्री पे डिवाइड हुआ वन आ गया। अब सर ये हमारे पास प्राइम नंबर्स आ गए। अब आपने बेटा जी करना क्या है, आपने इस 14 को बेसिकली ब्रेक करना है। मिड टर्म ब्रेकिंग हम इसे कहते हैं इस वजह से हैं कि आपकी जो मिडिल टर्म है स्टूडेंट्स वो दो पार्ट्स में स्प्लिट हो जाती है। अब स्टूडेंट्स आपने इन पेयर्स में से ऐसे दो नंबर चूज करने हैं जिन्हें प्लस माइनस करें तो 14 आए यानी मिडिल टर्म आए, और मल्टीप्लाई करें तो स्टूडेंट्स वो आंसर आए जो इनको मल्टीप्लाई करके आ रहा है। तो देखें बेटा जी यहाँ पर आपके पास जो फैक्टर्स बनेंगे वो ये होगा और एक ये होगा, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट एंड स्टूडेंट्स थ्री टू ज़ा सिक्स। अब सर एट और सिक्स को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो आंसर क्या आएगा, फोर्टी एट आएगा। और एट और सिक्स को अगर हम प्लस कर दें स्टूडेंट्स तो आंसर क्या आएगा, आंसर एग्जैक्टली वही मिडिल टर्म आएगी फोर्टीन। बेटा जी यहाँ पे एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, साइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे प्लस है तो प्लस फोर्टीन आना चाहिए, माइनस है तो माइनस आना चाहिए। आपने साइंस को चेक कर लेना लाजमी। तो बेटा जी से आप फर्दर क्या लिखेंगे, x square plus eight x plus six x plus forty eight. हमने क्या किया, हमने मिड टर्म को ब्रेक कर दिया अकॉर्डिंग टू आवर रूल। अब स्टूडेंट्स फर्स्ट टू टर्म्स में से आपने क्या करना है, आपने देखना है कि फर्स्ट टू टर्म्स में से क्या कॉमन आ रहा है और लास्ट टू टर्म्स में से क्या कॉमन आ रहा है। बेटा फर्स्ट टू टर्म में से आप एक्स कॉमन ले सकते हैं, तो क्या आ जाएगा बेटा जी, एक्स प्लस एट आ जाएगा। इन दो टर्म्स में से स्टूडेंट्स सिक्स कॉमन आ रहा है तो क्या आ जाएगा, एक्स प्लस एट आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स क्वेश्चन चेक करने के कई वेज हैं।
यहाँ पर अगर आपके पास ब्रैकेट के अंदर कॉमन लेने के बाद टर्म सेम है तो इट मीन्स कि आप करेक्ट सॉल्व कर रहे हैं। अगर सेम नहीं आ रही तो इट मीन्स स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं मिस्टेक हो चुकी हुई है। अब बेटा जी एक टर्म ये आपके पास और एक टर्म ये है, तो स्टूडेंट्स इन दोनों में से क्या करें आप x प्लस एट कॉमन ले लें and x plus six as it is आ जाएगा। सो दिस इज इट बेटा जी, ये क्या बन गए, ये आपके गिवन टर्म के फैक्टर्स बन गए। तो students this is mid term breaking. अब बेटा इसका हम पार्ट नंबर थ्री करते हैं। आप पार्ट नंबर थ्री देखें students, x square minus eleven x minus forty two. तो students constant is minus forty two, minus forty two multiply करेंगे आप वन से तो क्या आ जाएगा, माइनस फोर्टी टू आ जाएगा। तो आप फोर्टी टू के फैक्टर्स बना लें स्टूडेंट्स। तो देखें बेटा जी टू से डिवाइड होगा क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन, थ्री से डिवाइड होगा सो स्टूडेंट्स ऑब्वियसली क्या आएगा आपके पास सेवन आएगा और सेवन वन ज़ा सेवन। अब बेटा जी आपको ऐसे दो नंबर चूज करने हैं जिन्हें प्लस माइनस करें तो माइनस इलेवन आए और मल्टीप्लाई करें तो फोर्टी टू आए। तो सर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमारा जो स्टूडेंट्स पेयर बनेगा वो सेवन और टू का बनेगा और थ्री एक सेपरेट नंबर होगा बिकॉज सेवन टू ज़ा फोर्टीन और फोर्टीन थ्री ज़ा स्टूडेंट्स क्या होता है फोर्टी टू होता है। और सर माइनस फोर्टीन प्लस थ्री तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस इलेवन आ जाएगा। तो बेटा जी इसे आप क्या लिखेंगे सर, इसे आप लिख सकते हैं x square minus fourteen x plus three x minus forty two. Now बेटा जी common, so x will be the common, तो क्या आ जाएगा एक्स माइनस फोर्टीन आ जाएगा। स्टूडेंट्स इनमें से आप थ्री कॉमन ले सकते हैं, तो बेटा जी ये भी क्या आ गया एक्स माइनस फोर्टीन आ गया। So obviously students term same आ रही है, इट मीन्स कि हम करेक्ट सॉल्व कर रहे हैं। तो क्या करेंगे स्टूडेंट्स नेक्स्ट, एक्स माइनस फोर्टीन एक दफ़ा लिख दें और एक्स प्लस थ्री। तो बेटा जी ये क्या बन गए, ये इसके फैक्टर्स बन गए। सेम स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री में भी फैक्टराइजेशन ही है। अब हम मूव करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री देखें स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट नंबर टू अगेन फैक्टराइज, ये भी स्टूडेंट्स मिड टर्म ब्रेकिंग से ही क्वेश्चन सॉल्व होंगे। Thirty x square plus seven x minus fifteen. तो स्टूडेंट्स इन तीनों टर्म्स में से कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, तो बेटे जी कॉमन नहीं आ रहा तो आप क्या करेंगे सर, उसी तरह से कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई कर देंगे with the coefficient of x square and that is thirty. तो बेटे जी thirty multiply by fifteen answer will be four fifty. तो बेटे जी फोर फिफ्टी के फैक्टर्स ऑब्वियसली माइंड में तो कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो आप क्या करेंगे आप इसको प्राइम फैक्टर्स में कन्वर्ट कर देंगे। तो स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा it will be two twenty five. Now students five से डिवाइड होगा, so answer will be forty five, forty five again five से स्टूडेंट्स आंसर आ जाएगा नाइन, नाइन थ्री से, तो स्टूडेंट्स आंसर आएगा थ्री और थ्री थ्री से आंसर विल बी वन। अब सर इनमें से हमने वो नंबर चूज करने हैं जिन्हें मल्टीप्लाई करें फोर फिफ्टी आए, प्लस माइनस करें तो हमारे पास सेवन आए। तो स्टूडेंट्स इट मीन्स कि हमारे पास उन दो नंबर्स में जो गैप होगा that will be a greater value. तो देखें स्टूडेंट्स फाइव और फाइव तो ये क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड नाइन टू ज़ा एटीन। तो स्टूडेंट्स 25 को अगर हम 18 से मल्टीप्लाई करते हैं तो सर आंसर क्या आएगा? आंसर 450 आएगा। और 25 में से अगर हम 18 माइनस करते हैं स्टूडेंट्स, हमारे पास जो आंसर आ सकता है that is 7। So students it means factors क्या होंगे? 25 और 7 होंगे। तो बेटा जी आप क्या करेंगे, 30 x square plus 25 x minus eighteen x minus fifteen, because obviously minus इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे आपको प्लस चाहिए था, तो बड़ी वाले के साथ प्लस आएगा और मल्टीप्लाई करें तो वही माइनस फोर फिफ्टी ही आ रहा है आपके पास। अब बेटा जी इन दो टर्म्स में से देखें कॉमन क्या आ रहा है, 30 और 25, तो बेटा जी जो फैक्टर कॉमन होगा दैट विल बी फाइव एक्स। तो स्टूडेंट्स ये क्या आ जाएगा, सिक्स एक्स आ जाएगा plus five as it is. Now students इनमें से देखें तो माइनस थ्री कॉमन आ रहा है, तो स्टूडेंट्स माइनस थ्री कॉमन ले लें तो यह आ जाएगा six x plus five. So students final answer will be six x plus five into five x minus three. So this is it students, ये आपका बड़ा बेसिक सा पार्ट था। अब हम मूव करते हैं इसके पार्ट नंबर 4 की तरफ। तो स्टूडेंट्स पार्ट नंबर 4 में भी यही चीज़ है, आपने मिड टर्म ब्रेक करना है। तो देखें बेटा जी 21 मल्टीप्लाई बाय 5, सर आंसर क्या आएगा? आंसर 105 आएगा। तो 105 को आप ऑब्वियसली डिवाइड करेंगे 5 पर, तो स्टूडेंट्स ये 21 आ गया, 3 पर डिवाइड होगा तो सर 7 आ गया और 7 वन ज़ा सेवन। अब स्टूडेंट्स हमें नंबर जो चाहिए दैट इज माइनस सिक्सटीन, तो क्या करेंगे सर सेवन थ्री ज़ा क्या होता है 21 होता है, और 5 तो 21 को 5 से मल्टीप्लाई करें तो 105 आ रहा है, माइनस करें तो 16 आ रहा है। इट मीन्स स्टूडेंट्स इससे आप क्या लिखेंगे, five x square minus twenty one x plus five x minus twenty one. तो स्टूडेंट्स इनमें से क्या कॉमन आ रहा है, तो दैट इज बेटा जी ओनली एक्स। तो क्या लिखेंगे इसे आप, five x minus twenty one. Students इसमें से कुछ भी कॉमन नहीं है तो 1 कॉमन है, तो स्टूडेंट्स ये क्या आ जाएगा five x minus twenty one, which means five x minus one twenty one into x plus one will be our final answer. So students part number 6, अब पार्ट नंबर 6 में देखें बेटा जी minus thirteen y square three x square, तो बेटा जी मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, सही 39 आएगा। अब हम दो टर्म्स में ब्रेक करना है तो स्टूडेंट्स हमें जो टर्म चाहिए दैट इज 38, तो 39 है और 38 है, तो कैसे करेंगे आप 38 और सॉरी 39 और 1। तो देखें बेटा जी three x square minus thirty nine x y plus x y, minus thirteen y square. देखिए स्टूडेंट्स सॉल्व कर लें, अगेन माइनस थर्टी एट आ रहा है और मल्टीप्लाई करें तो minus thirty nine x square y square आ रहा है। अब बेटा जी इन टर्म्स में से कॉमन, तो सर क्या कॉमन आएगा students? Common will be three x. तो स्टूडेंट्स क्या आ गया, x minus thirteen y. Students इनमें से वाई कॉमन आ रहा है तो इसे आप क्या लिख लेंगे, एक्स माइनस थर्टीन वाई। तो बेटा जी एक दफ़ा आपके पास आ जाएगा एक्स माइनस थर्टीन वाई और स्टूडेंट्स एक दफ़ा आपके पास आ जाएगा three x plus y. So that's it students, ये आपके क्या हो गए, फैक्टर्स बन गए। नाउ स्टूडेंट्स थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, पार्ट नंबर एट। आपको गिवन है five x minus one over x whole square plus four into five x minus one over x plus four. Students इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करते हैं। अगर आप ब्रैकेट में टर्म्स देखें five x minus one over x आ रहा है और स्टूडेंट्स यहाँ पर भी five x minus one over x आ रहा है, हम उसको लेट कर लेते हैं, ठीक है। So let five x minus one over x equals to y. Students हमने लेट सिर्फ इसलिए किया ताकि सिंप्लीफिकेशन थोड़ी सी ईजी हो सके। तो बेटे जी जब आपने इसको लेट वाई कर लिया तो ये जो टर्म है स्टूडेंट्स ये क्या हो जाएगी आपके पास, वाई स्क्वायर। बेटे जी आपके पास क्या आ गया, फोर वाई और ये फोर एज इट इज। ना बेटे जी तो फार्मूला बन रहा है सर, ये आ जाएगा वाई स्क्वायर, फोर को आप क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, टू का square, so plus two into y into two. तो सर ये तो फॉर्म बन जाएगी y plus two whole square की। So we can write y plus two into y plus two. Sir ये फैक्टर्स तो बन गए, बट वाई को आप रिप्लेस कर दें वाई की वैल्यू से। तो स्टूडेंट्स आप क्या लिखेंगे, replacing y by its value. तो स्टूडेंट्स वाई की प्लेस पे क्या आ जाएगा आपके पास, that will be five x minus one over x plus two multiply by five x minus one over x plus two. So that will be the answer students. So this is it for today students. हमने क्वेश्चन नंबर थ्री तक सॉल्व कर लिए और मोस्टली जो इसमें पार्ट था students that was mid term breaking. इंशाल्लाह नेक्स्ट सेक्शन में हम इसका क्वेश्चन नंबर फोर डिस्कस करेंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।